एक वस्तु के विषय में आपको जानकारी लेकर आए हैं, जिसे वस्तु नहीं बल्कि चिन्ह कहना चाहिए भगवान विष्णु का और भगवान शिव का। यह है शालिग्राम। शालिग्राम के बारे में आपने सुना होगा, आज देख लीजिए शालिग्राम कैसा होता है। ये प्राकृतिक तौर पर निर्मित एक ऐसी वस्तु होती है जो वास्तव में पत्थर नहीं होता, जिसे जीवाश्म कहते हैं, एक प्रकार का समझ सकते हैं आपकी प्राकृतिक रूप से अपने आप निर्मित होने वाला एक ये ऐसी पवित्र वस्तु है जिसे भगवान विष्णु का प्रतीक कहा जाता है कि भगवान विष्णु ने शालिग्राम का रूप धारण किया था एक श्राप की वजह से, जो कि हमने आपको तुलसी जी का जो एक वीडियो बनाया था उसमें बताया भी था कि भगवान विष्णु को श्राप दिया था, तब वो उन्होंने शालिग्राम का रूप धारण किया था। तो ये जो सुदर्शन चक्र की आकृति वाला शालिग्राम पत्थर है, इसे जब खोलते हैं तो बीच में यह आकृति होती है जो कि खाली स्थान रहता है, जो कि प्राकृतिक बहुत हजारों वर्षों के समय के अंतराल में ये जो जगह होती है भर जाती है और ऐसा इसमें प्राकृतिक रूप से आकृति निर्मित होती है, तब ये शालिग्राम बनता है। तो इसे शालिग्राम को प्राकृतिक रूप से नदियों में जहाँ पे ये बनता है, खास करके नेपाल में ये बनता है, वहाँ से इसे बुलवाया जाता है, वहाँ पे इसे ढूंढा जाता है और फिर खोल के देखा जाता है। तो ये एक प्रकार का, क्योंकि पत्थर नहीं होता, एक प्रकार का प्राकृतिक कह सकते हैं कि एक ऐसी आकृति निर्मित हो जाती है जिसे भगवान का रूप माना जाता है शालिग्राम का। तो इसे भगवान शिव के प्रतीक के रूप में भी पूजते हैं, जो शिव भक्त होते हैं शालिग्राम की पूजन करते हैं खास करके चातुर्मास में, और जो भगवान विष्णु के भक्त होते हैं ये इसे विष्णु जी के प्रतीक के रूप में पूजते हैं। और ये दोनों का ही प्रतीक है बराबर, ऐसा नहीं है कि किसी एक देव का ये प्रतीक है, ये दोनों का ही प्रतीक होता है। तो ये शालिग्राम आज आपको दिखाने के लिए लेकर आए हैं कि देख लीजिए शालिग्राम कैसा होता है। ये एक ही के दो हिस्से होते हैं, तो अंदर ये प्राकृति इसमें खुलती है शालिग्राम में। कुछ लोग इसकी पूरे जब पूजन करते हैं तो ऐसा बंद करके रख देते हैं, पूजन करते समय खोल देते हैं, पूजन करते हैं उसके बाद वापस बंद करके रख देते हैं। तो ये थी शालिग्राम का जानकारी लाए हैं, जैसे कि आप देख सकेंगे शालिग्राम होता कैसा है। तो ये है वो शालिग्राम जिसका पूजन किया जाता है। खास करके अभी जब श्रावण मास आता है, इसके बाद जो चातुर्मास भी चलते हैं तो लोग इसका पूजन करते हैं और कहते हैं कि देखिए, मन में किसी देवी देवता को पूजना, याद करना, मनन करना, जप करना अच्छी बात है, लेकिन जब हम वास्तविक भौतिक रूप से किसी वस्तु के, के अंदर उन, उन भगवान का प्रतीक मान के पूजन करते हैं तो उसका प्रभाव ज़्यादा पड़ता है। जैसे कि एक बार पहले भी हमने आपको बताया है कि देवी देवताओं को इन वस्तुओं की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन जब हम उनके संकेत के रूप में या उनके एक प्रकार के चिन्ह के रूप में हम इन वस्तुओं की पूजन पाठ करते हैं या घर में इनको जगह देते हैं तो वो देवी देवता जल्दी प्रसन्न होते हैं। तो ये जो शालिग्राम होता है ये भी क्योंकि।